असलाम लेकुम विवोर्स कैसे हैं आप सब वेलकम बैक टो मैं चैनल में और माइवर्ड आज की वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगी कि आप घर पर देशी की कैसे बना सकते हैं बहुत ही आसान होता है बनाना इसको घर पर आपको करना ये है कि सबसे पहले आपको एक जायेगा तो जान लेते हैं हम की ये कैसे होगा तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले गाइज अगर आप हमारे चैनल पर नहीं है या इक प्रत स्वार्ट को निकाल करके रख लेना है आपको डेवी दो दिन ?' दिन टेन चार दिन पाश दिन इस तरह जैसे भी निकलती है अगर आपके घर में दूद जादा आता है दो लीटर आता है या तीन लीटर आता है तो आपका ये दस दिन में तयार हो जाएगा और अगर आपकी घर में एक लीटर दूद आता है या आदा लीटर आता है जैसा भी तो आप इसे 15-20 दिन पर बना सकते हो क्यों स्मेल लगने लगेगी लेकिन वो खराब नहीं होती है उसी जो मलाई होती है उसी की जो क्रीम बनती है तब आप उससे जो है गी निकालते हैं जब आपकी मलाई अकठे हो जाए, दस दिन या पणन्रह दिन हो जाए जसे आज आप नीव निकालना चाहे, जाहे जाये जाहे ज़्छा नपजान करके एक निकालना नहीं ऩाप एक हफ्ते में भी निकाल सकते नपया है तो आपको करना है कि फ्रिस से निकालना है आपकी जो मलाई है उसे और इसे एक हैवी वर्तन में आपको लेना है और फिर इसके बाद उसे जो है दीरे दीरे पकाते रहना है जब स्टार्टिंग में मलाई गरम हो जाएगी तो आप उसको थोड़ी देर के लिए छोड़ सकते हो चलाने की जरूरत नहीं है नहीं चलाओगे तब भी होनी जलेगी लेकिन जब आप ये मलाई अच्छी खासी जब बॉयल होने लगे जैसे कि अब होना शुरू हो गई है त चलाते चलाते ये पकती रहेगी दीरे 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 देखे इसमें उबाला बहुर जादा आने लगा है जब इस तरह का उबाला आने लगीगा तो आप देखेंगे कि इसमें हलकी हलकी घी छोड़ने लगीगी तो अब हम चेक कर लेते कि इसमें हलका की छोड़ा है या नहीं डेखते हैं ये बिल्कल हलका सा आप देख सकते होंगे कि बिल्कल हलकी से घी अभ छोडने लगे भी जादा नहीं है जब जादा छोडने लगे तो आपको समझ में भी आने लगेगा ठोल सब्सक्राया जाद पति है ठोलसा बोट किजिक तो इसके बेस लिए ऄारेत houses issued और अगर चोटी हुई तो आपको पास सही करना पड़ेगा तो आप जल सकते हैं इसकी जो छीटे होती है काफी दूर तक जाती है चचे में जहीं हो साठी मुइं करते हैं लेकिन जासे जासे गी छोड़ने लगता है तर तक शीट परने हो तो यह जो एगार कि जिए और सब्सक्राइब होती अगी सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें, चोड़ता है बजार की घी ज़ादा छीनी होती है लिकिन जो घर की बने उसлять हैक, गी होटानी में दिक देटी अधाली ग्यांटा। भूछ कहले हैं तो तो आपको ये रियालाइज होगा कि बाहर और घर की घी में क्या स्नीर डित्स होता है तो अब आप देख रहे हैं कि धीरे-धीरे घी जो है हमारी वो तैयार हो रही है आपको इसको चलाते रहना है क्योंकि अगर आपने चलाना छोड़ दिया तो ये जो है जल जाएगी तो घी अच्छा नहीं होगा बहुती आसान तरीके से बन जाती इसमें कुछ भी नहीं करना होता ना कोई चीज़ आट करनी होती है ना चीनी डालना होता है मेरे हिसाब से तो बहुती एजी होता है क्योंकि सिर्फ आपको करना क्या होता है कि मलाई को आपको धीरे-धीरे बस एकट्टी करनी है और फिर उसके बाद मलाइक को डायरेक्ट टेक बरतन में निकाल कर कुछे बनाना है इसमें कोई मेहनत भी नहीं होती, सिर्फ आपको बस इसे continuously देखना पड़ता है तो दीरे दीरे बस हमारा गी अब रड़ी होने वाला है, जब गी रड़ी हो जाएगा पूरा तो गी में से फेन निकलने लगेगा तो आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं, अभी मैं आपको दिखाती हूँ कि किस तरीके से फेन निकलेगा कि आपको गी अलग हो रही है, जब गी अलग हो जाएगे, इसको बिल्कुल रेड़े कि आपको बस लाइट करनेल, इतना ऊपको इस जलाना भी नहीं है पूँल यिझी ज़ता साय एक ज़सा अधर को घाल जाय है कि अधर चाहते जेता है यह आप लोगों से शेयर करदा दो यह बहुत काम की चीज भी होती है तो कैसे लगी आपको मेरे आज के व्लॉग में बस यही है और आपको मेरे विडियो जैसे भी लगी हो कमेंट करके लि जोने वाला हमारा बस दीरे दीरे से चलाते रहना है पाच मिनट और बाकि यह पाच मिनट में बिल गड़ा दिया जाएगा देखे इस तरहा घीर जादा इसमें बिलकुछ छोड़ दिया इसमें लेकिन से हल्का चार रहे तो जितना भी एक्स्टॉड घीर जादा निकलेगा चीदना भी जाएगा तो जादा भी जाए लेकिन जादा रहरे जाए तो फिर उसके बाद नहीं बनाते लोग क्योंकि वो खड़ आने लगता है और कुछ लोग तो उसे ऐसे भी खाते हैं उसे चिनी डाल करके उसे खाया भी जाता है बस घी अब बन करके बस रेडी हो चुका है सिर्फ दो मिनट और दो मिनट में पुरा घी हमारा जो है वो रेडी हो जाएगा जब घी छोड़ने भी लगे फिर भी आपको इसे चलाते रहना है अगर आपने इसे चलाया नहीं और छोड़ दिया तो ये कहीं पर जाधा जल जाएगा कहीं पर हलका होगा तो इसलिए इसे चलाना बहुत ज़रूरी होता है तो देखने हैं कि आप लोग इसमें बिलकु फेन निकलने लगाईे यह फेन यह घी हमारा तो अब यह दीरे दीरे फेन है उबाल लेगा फिर उबाल लिए पर ठकम होजाएगा आप देखने हैं आपको बस इस तरह करना है सिर्फ इतना पकाना कि इतना रेड हो जाए इससे ज़ादा नहीं करने इससे ज़ादा आप करेंगे तो आपकी घी में जलने की इसमेल आने लगेगी तो बस हमारा घी अपन करके रेडी हो चुका है बिल्कुल तयार है अब इसे चान लेंगे मिलते हैं आपसे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए लाफिस गुडबाई दुवाओं में याद रखेगा और अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को शेयर कर दीजेगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजेगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए है या अब तक घर की घी में क्या फर्क होता है घर की घी आपको पसंद आएगी